Hello everyone, easy physics by nk channel पर आप सबका एक बार फिर स्वागत है। ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स अपन पढ़ रहे हैं और इसका चैप्टर नंबर आठ चुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थों के गुणधर्म अपना चल रहा है और इस श्रृंखला में आज अपना तीसरा वीडियो है। अभी तक अपन ने जो पढ़ा था कि आपके पास कोई मैग्नेट है, उसके चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, किसी धारावाही तार के चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, कोई धारावाही यदि आपके पास वृत्ताकार कुंडली है तो उसके चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। चुंबक के दो ध्रुव होते हैं, एक ध्रुव की प्रबलता को अगर अपन स्मॉल एम से लिखें तो एक चुंबक के दोनों ध्रुवों की प्रबलताएं हमेशा समान होती हैं। बेसिक फंडामेंटल तैयार करने के बाद में आज अपना जो एक बहुत महत्वपूर्ण और एक वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, चुंबकीय द्विध्रुव, magnetic dipole. इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि दो वीडियो अपन इससे पहले अपलोड कर चुके हैं। इस चैप्टर का जो बेसिक फंडामेंटल चीज़ें हैं उनमें आप जा कर के उनको तैयार कर लीजिए। उसके बाद में यदि आप ये वीडियो पढ़ेंगे तो आप लोगों के लिए बहुत बेटर होने वाला है। यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो एक से लेकर के सात तक के प्रत्येक टॉपिक के वीडियोज़ अवेलेबल हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। और आगे के लिए पूरा सिलेबस ट्वेल्थ क्लास का पढ़ने के लिए बने रहिए हमारे साथ। चुंबकीय द्विध्रुव है, चुंबक है, द्वि का मतलब दो है, ध्रुव का मतलब पोल्स होते हैं, जो चुंबक के दो ध्रुव होते हैं, एक को अपन उत्तरी ध्रुव है और दूसरे को दक्षिणी ध्रुव कहते हैं। तो दोनों ध्रुवों के और चुंबक की बनावट के आधार पर एक भौतिक राशि अपने पास आती है, उसके बारे में अपन इस चैप्टर में पढ़ेंगे, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण। आज का वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा पर बहुत इंटरेस्टिंग होगा। अगर आप एंड तक हमारे साथ बने रहेंगे तो निश्चित रूप से आप इस टॉपिक को एक बार के अंदर क्लियर कर पाएंगे। टेलीग्राम का ग्रुप हमें फॉलो करने के लिए, फेसबुक का ग्रुप फॉलो करने के लिए और व्हाट्सएप का ग्रुप फॉलो करने के लिए आप लोगों को लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर जाकर के आप अपने किसी भी प्रकार के प्रश्न की जो क्यूरी है वो हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, निश्चित रूप से आपका समाधान किया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक, चुंबकीय द्विध्रुव। तो इसकी परिभाषा क्या है कि अगर आपके पास कोई एक मैग्नेट है, उस मैग्नेट के दोनों ध्रुव हैं, उनकी जो ध्रुव प्रबलता है वो हमेशा समान होती है। चुंबक के बीच में थोड़ी सी लंबाई भी होती है जिसे अपन चुंबक की प्रभावी लंबाई कहते हैं। तो ये जो एक संरचना आप लोगों के सामने मैग्नेट की आती है उसे अपन चुंबकीय द्विध्रुव कहते हैं। तो इसकी परिभाषा अपन ने कुछ इस तरीके से लिखी है कि दो समान ध्रुव प्रबलता, समान ध्रुव प्रबलता मैग्नेट के दोनों ध्रुवों की प्रबलताएं हमेशा समान होती हैं, एवं विपरीत प्रकृति के ध्रुव है। विपरीत प्रकृति का मतलब है एक उत्तरी ध्रुव है और दूसरा दक्षिणी ध्रुव है। ऐसा नहीं है कि दो अलग-अलग चुंबक के आप एक चुंबक का उत्तरी ध्रुव ले लें, दूसरी का दक्षिण ध्रुव ले लें, ऐसा नहीं होगा।
एक ही चुंबक का उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव लेना होता है। क्यों? क्योंकि एक चुंबक के दोनों ध्रुवों की ध्रुव प्रबलताएं हैं वो समान होती हैं। यदि आप अलग-अलग मैग्नेट लेंगे तो हो सकता है कि उनकी ध्रुव प्रबलताएं अलग-अलग हो जाए। तो दो समान ध्रुव प्रबलता और विपरीत प्रकृति के ध्रुवों को सीमित दूरी पर स्थित होने से चुंबक के दोनों ध्रुवों के बीच की जो प्रभावी लंबाई है वो अगर बहुत थोड़ी सी है तो इस प्रकार बनी संरचना को चुंबकीय द्विध्रुव कहते हैं। यानी प्रत्येक मैग्नेट जो है वो आपका magnetic dipole कहलाता है। उदाहरण के लिए कोई भी छड़ चुंबक है वो आपका magnetic dipole है। धारावाही कुंडली, यदि वृत्ताकार धारावाही कुंडली है उसके अंदर धारा प्रवाहित होगी तो वो भी आपके पास चुंबक की भांति व्यवहार करेगा। एक तरफ से आप देखेंगे तो उत्तरी ध्रुव है और दूसरी तरफ से करंट की डायरेक्शन को आप देखेंगे तो आपको दक्षिणी ध्रुव नजर आएगा। किस तरीके से, पूरा विस्तार पूर्वक इस वीडियो में अपन पढ़ने वाले हैं। तो चुंबकीय द्विध्रुव की एक डेफिनेशन है वो सिंपल से आप लोगों से पूछी जाती है। क्लियर है? वीडियो की स्क्रीन को आप पॉज करेंगे और नोट्स को अच्छे तरीके से लिखेंगे। इसके बाद में एक भौतिक राशि आती है जिसे अपन कहते हैं चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण। क्या मतलब है इसका, बहुत ध्यान से पढ़ेंगे इसको। देखिए कि ये मान लीजिए मेरे पास एक मैग्नेट है और इस मैग्नेट का ये मेरे पास उत्तरी ध्रुव है और ये इसका दक्षिणी ध्रुव है। इसकी ध्रुव प्रबलता m है और इसकी ध्रुव प्रबलता भी m है। लेकिन उत्तरी ध्रुव की जो ध्रुव प्रबलता है उसको अपन पॉजिटिव m से लिखेंगे और दक्षिणी ध्रुव की जो ध्रुव प्रबलता है उसको अपन माइनस एम से लिखेंगे। दोनों का संख्यात्मक मान हमेशा बराबर होता है। तो अपने को करना क्या है कि इस मैग्नेट के एक ध्रुव की ध्रुव प्रबलता जो अपन पहले पढ़ करके आए हैं इसका मात्रक होता है एम्पियर मीटर। तो एक ध्रुव की ध्रुव प्रबलता ले लें और दोनों ध्रुवों के बीच की जो प्रभावी लंबाई है, याद कीजिए आप लोगों ने विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण पढ़ा था। तो विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण और चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण बिल्कुल एक ही फंडामेंटल है। वहां पे आवेश है, यहां पे चुंबक के ध्रुव हैं। तो एक ध्रुव की ध्रुव प्रबलता और दोनों ध्रुवों के बीच की लंबाई का जब आप मल्टीप्लिकेशन करेंगे, गुणनफल करेंगे, तो जो आपके पास एक भौतिक राशि कैलकुलेट होकर के आएगी उसे अपन चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण कहेंगे। अब ये परिभाषा अपन यहाँ पे लिखते हैं। देखिए अब अपने सामने एक छोटी सी प्रॉब्लम आती है। अक्सर ये प्रॉब्लम 100% बच्चों को फेस करने को होती है। इस बात को मैं इस वीडियो में बहुत अच्छे तरीके से क्लियर करूंगा। अभी आपने बात करी कि सर चुंबक है वो दो तरीके की होती है, एक छड़ चुंबक है और एक धारावाही कुंडली है। तो दोनों ही प्रकार के चुंबकों के लिए द्विध्रुव आघूर्ण अपने को निकालना पड़ेगा।
तो मैं दोनों में से एक टॉपिक को लेकर के पहले चलूंगा, दूसरे टॉपिक को अपन इसी वीडियो में इसके बाद में डिस्कस करेंगे। दोनों का तुलनात्मक अध्ययन करेंगे तो ये जो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का टॉपिक है वो 100% क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहला जो टॉपिक अपन लेकर के चल रहे हैं वो है आपका कोई एक छड़ चुंबक है, उसका चुंबकीय आघूर्ण कितना होगा। चुंबकीय आघूर्ण इन दोनों ही प्रकार की चुंबक का होगा, दोनों का मैथमेटिकल फॉर्मूला भी अलग-अलग होगा। परीक्षा में जब प्रश्न आता है तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन से चुंबक का आघूर्ण का फॉर्मूला मुझे लगाना है। तो अपन इस टॉपिक में क्लियर करते हैं। सबसे पहली जो लाइन है जिसके ऊपर मैं ज़्यादा फोर्स डाल रहा हूं वो है छड़ चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण। तो अभी आपने जो डेफिनेशन समझी है उसको लिख लीजिए। क्या कि किसी चुंबकीय द्विध्रुव, चुंबकीय द्विध्रुव की परिभाषा यहाँ पे क्लियर हो गई। किसी चुंबकीय द्विध्रुव के एक ध्रुव की ध्रुव प्रबलता, कोई से भी एक ध्रुव की ध्रुव प्रबलता ले लीजिए, एवं ध्रुवों के मध्य की दूरी का गुणनफल चुंबकीय आघूर्ण कहलाता है। ये जो डेफिनेशन है वो आपकी छड़ चुंबक के लिए एप्लीकेबल है, छड़ चुंबक के लिए ही लागू है। तो अब इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा? चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण जो है उसे अपन कैपिटल एम से प्रदर्शित करेंगे। तो एक ध्रुव की ध्रुव प्रबलता को स्मॉल एम से और इनके बीच की प्रभावी लंबाई को अपन ने एल से लिख दिया। तो कैपिटल एम बराबर स्मॉल एम इंटू एल हो गया। तो ये आपके पास छड़ चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण आ जाता है। अब जैसा कि आप यहां देख रहे हैं कि सर एम के ऊपर आपने वेक्टर लगाया है, तो वेक्टर लगाने का मतलब ये जो छड़ चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण है वो एक सदिश राशि है, और सदिश राशि है तो निश्चित रूप से उसकी कोई दिशा भी होगी। तो इसकी दिशा की यदि अपन बात करें तो जिस तरीके से विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण में आपने दिशा पढ़ी थी माइनस आवेश से प्लस आवेश की तरफ, और चुंबक में जो माइनस आवेश की तरह जो ध्रुव काम करता है वो दक्षिणी ध्रुव काम करता है। तो सिमिलरली इसकी भी जो दिशा है वो दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की तरफ हो जाएगी। तो मैं थोड़ा सा पेज को नीचे स्किप करता हूं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा लिखा है क्या, सबसे पहले तो आप लोगों के लिए यहाँ पे हमारे व्हाट्सअप नंबर अवेलेबल है, इन व्हाट्सअप नंबर को आप सेव कर लीजिए और किसी भी तरह की कोई क्यूरी है वो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो चुंबकीय आघूर्ण है वो कैसी राशि हो गई सर? सदिश राशि हो गई। ठीक है, अगर ये सदिश राशि है तो दिशा भी होगी। दिशा की चर्चा अभी आपने करी है, कौन से? दक्षिणी ध्रुव से लेकर के उत्तरी ध्रुव की तरफ होती है। यहाँ पे मैंने लिख दिया दक्षिणी ध्रुव से लेकर के उत्तरी ध्रुव की तरफ होती है। अब अपन बात करते हैं इसके मात्रक की। बताइए देखें मात्रक क्या होगा?
किसका? चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक क्या होगा? सर मात्रक में एक तो ध्रुव प्रबलता है, ध्रुव प्रबलता का मात्रक होता है एम्पियर मीटर, और एक साथ में लंबाई है तो लंबाई का मात्रक भी मीटर होता है। इन दोनों को एक साथ कर लो आप, तो एक साथ करेंगे तो आपके पास एम्पियर मीटर स्क्वायर इसका मात्रक आ जाएगा। एनी डाउट? बहुत इजी है। चलिए, यदि मात्रक आप लोगों के पास आ गया तो अब अपने को इसकी विमा भी लिख लेनी चाहिए। क्या इसमें द्रव्यमान है? सर द्रव्यमान तो नहीं है, तो m की पावर जीरो लगा दें। क्या लंबाई है? ये सर लंबाई तो मीटर का स्क्वायर आ रहा है, तो L की पावर टू लिखेंगे। टाइम है क्या इसमें? सर टाइम नहीं है। क्या एम्पियर करंट है क्या इसमें? एम्पियर तो है। तो इस तरीके से इसका जो मात्रक है वो अपने पास ये हो जाएगा। देखिए विमा का मतलब बेसिकली क्या है कि कक्षा 11 में आपने सात मूल भौतिक राशियां पढ़ी हैं, तो उन सभी मूल भौतिक राशियों की घात के क्रम में आप यदि उसे प्रदर्शित कर सकते हैं तो वही इसकी विमा कहलाती है। तो इस तरीके से छड़ चुंबक का जो चुंबकीय आघूर्ण है वो अपन यहाँ पे कंप्लीट कर लेते हैं कि छड़ चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण कैसे निकाला जाएगा। आघूर्ण शब्द है उसके ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करना है। अब क्या होगा कि ये जो मैग्नेट है, इस मैग्नेट को यदि अपन ब्रेक करें, तोड़ें, काटें, तो इसकी ध्रुव प्रबलता के ऊपर, इसकी प्रभावी लंबाई के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा। यदि ध्रुव प्रबलता का प्रभाव और प्रभावी लंबाई का प्रभाव मुझे समझ में आ गया तो इन दोनों के प्रभाव के परिणाम स्वरूप अपन इस द्विध्रुव आघूर्ण के ऊपर भी पड़ने वाला प्रभाव कैलकुलेट कर पाएंगे। क्लियर है? तो यहाँ पे मैं आप लोगों को डायग्राम बना करके एक्सप्लेन करता हूँ, अच्छे तरीके से आप लोगों को समझ में आएगा। देखिए कैसे कि मान लीजिए ये मेरे पास कोई एक मैग्नेट है, इस मैग्नेट की जो ध्रुव प्रबलताएं मुझे दे रखी हैं वो स्मॉल एम और स्मॉल एम दे रखी हैं, इसकी जो प्रभावी लंबाई दे रखी है वो मुझे स्मॉल एल दे रखी है। क्लियर है? इस मैग्नेट को मैं कुछ इस तरीके से ब्रेक करता हूं, बीच में से लंबवत ऐसे काट देता हूं दो टुकड़ों में। तो आप लोग एक बात बहुत अच्छे से जानते हैं कि किसी भी चुंबक को जब दो टुकड़ों में तोड़ा जाता है तो उसके जो ध्रुव होते हैं उनको अपन अलग-अलग नहीं कर सकते। तो अलग-अलग नहीं करेंगे तो ये उत्तरी ध्रुव है, ये इसका दक्षिणी ध्रुव है, और दूसरा जो टुकड़ा होगा वो भी उत्तरी ध्रुव है और दक्षिणी ध्रुव हो जाएगा। और इंटरेस्टिंग बात जो है वो ये है कि चुंबक को लंबाई के लंबवत काटने पर उसकी ध्रुव प्रबलता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। आप चाहे इसके पांच टुकड़े कर दें, दस टुकड़े कर दें, इसके प्रत्येक ध्रुव की जो ध्रुव प्रबलता है वो पहले के चुंबक के ध्रुव प्रबलता के समान रहेगी।
परंतु इस केस में इसकी जो प्रभावी लंबाई है वो आप लोगों की आधी हो जाएगी। यदि आपने इसको बीचों बीच काटा है तो आधी हो जाएगी, यदि आपने इसको अलग अनुपात में काटा है तो प्रभावी लंबाई है वो भी उसी अनुपात में हो जाएगी। मैं यहाँ पे केवल समझने के ऊपर ज़्यादा जोर डा, डालूंगा, लिखने के ऊपर अपना ज़्यादा फोकस नहीं होगा। यदि मान लीजिए मैंने इसके बराबर तीन टुकड़े करे होते तो ध्रुव प्रबलता जो है वो तो आपकी एम एम ही रहती, लेकिन प्रभावी लंबाई है वो एल बटे तीन हो जाती। क्लियर है? तो इस केस में ये जो मेरे पास पहले वाली मैग्नेट है इसका जो चुंबकीय आघूर्ण है वो मेरे पास एक ध्रुव प्रबलता और इसकी लंबाई एल रह जाता। अब इस पहले वाले टुकड़े की ध्रुव प्रबलता की मैं बात करूं तो वो तो दोनों में सेम है, प्रभावी लंबाई आधी होगी। तो अब इसका जो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण है वो मेरे पास ध्रुव प्रबलता इंटू इसकी प्रभावी लंबाई हो जाएगा। और इसी तरीके से इसके लिए भी निकाल लूं तो इसके लिए भी इसका जो ध्रुव प्रबलता है वो मेरे पास एम रहती है, प्रभावी लंबाई है वो एल बाई टू रहती है। तो दोनों स्थितियां सेम हो गई, तो इन दोनों को मैं एम डैश के द्वारा रिप्रेजेंट कर देता हूं। क्लियर है मेरी कहानी? अगर मैं इसको तीन टुकड़ों में काट लेता तो ये एल बटे थ्री हो जाता। तो इस स्थिति में आप लोग यदि ये ऐसा कहें कि एक चुंबक को बराबर दो टुकड़ों में काटने पर इसका जो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण एम डैश है वो पहले वाले द्विध्रुव आघूर्ण की अपेक्षा बटा दो हो जाता है। क्लियर है? यदि आप इसको बराबर तीन टुकड़ों में काटते तो ये एम अपॉन थ्री हो जाता। देखिए कंपटीशन में यहाँ से बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फंडामेंटल अगर आप लोगों के क्लियर होंगे तो आप नीट का पेपर है वो बहुत आसानी से बिना किसी कोचिंग संस्थान की मदद के आप क्लियर कर पाएंगे। बट उसके लिए फंडामेंटल ज़्यादा ज़रूरी है और आपका सीटिंग प्लान जो है, सीटिंग पावर जो है वो बहुत ज़्यादा लंबा टाइम का होना चाहिए और कंसंट्रेशन बहुत क्लियर होना चाहिए। ठीक है, यदि मैं इसके चार टुकड़े कर पाता तो इसका जो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण है, बराबर बराबर चार टुकड़ों की बात कर रहा हूं मैं, तो वो एम बाई फोर हो जाता। तो बीच में से ऊर्ध्वाधर काटने की कहानी है वो अपनी यहाँ पे क्लियर हो जाती है। तो इससे केवल इसकी प्रभावी लंबाई पे फर्क पड़ेगा, ध्रुव प्रबलता के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, परंतु इसका जो चुंबकीय आघूर्ण है वो परिवर्तित हो जाएगा। किस तरीके से परिवर्तित होगा मेरे हिसाब से आप, आप सारे प्रश्नों को यहाँ पे क्लियर कर पाएंगे। अब यही जो मैग्नेट है, इसी मैग्नेट को मैं कुछ इस तरीके से काटता हूँ। किस तरीके से, देखिए एरो मार्क लगा करके मैं नीचे की तरफ शो करता हूँ। मान लीजिए इसको क्षैतिज दिशा में काट दूं ऐसे दो टुकड़ों में, बराबर बराबर दो टुकड़ों में, तो पहला जो टुकड़ा होगा वो मेरे पास कुछ इस तरीके का आ जाएगा, समझ पा रहे हैं, ये लीजिए। और दूसरा जो टुकड़ा होगा वो भी मेरे पास कुछ इसी तरीके का आ जाएगा।
तो यदि किसी मैग्नेट को लंबाई के अनुदिश क्षितिज दिशा में काटा जाता है तो यदि बराबर बराबर दो भागों में तोड़ा जाएगा तो इसकी ध्रुव प्रबलता जो है वो आधी आधी रह जाएंगी, एम बाई टू और एम बाई टू हो जाएगी, और इनकी जो प्रभावी लंबाइयां हैं वो तो बिल्कुल पहले के बराबर ही रहेंगी। और यदि मैं इसको यहां से बीच में से बराबर बराबर मोटाई के तीन टुकड़े कर लेता तो एक टुकड़े की जो ध्रुव प्रबलता है वो एम बाई थ्री हो जाती। तो लंबाई के लंबवत काटने से ध्रुव प्रबलता पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, प्रभावी लंबाई बदलती है, और लंबाई के अनुदिश काटने पर प्रभावी लंबाई कांस्टेंट रहती है, ध्रुव प्रबलताएं परिवर्तित हो जाती हैं। और जब ध्रुव प्रबलताएं परिवर्तित होती हैं तो यहाँ पे इनका जो चुंबकीय आघूर्ण है एम डैश वो कितना हो जाएगा? सर ध्रुव प्रबलता एक चुंबक की एम बाई टू होगी और प्रभावी लंबाई है वो एल होगी। और इस स्थिति में यदि मैं इस पहले वाले चुंबक के चुंबकीय आघूर्ण के साथ इसकी तुलना करूं तो ये मेरे पास एम बाई टू हो जाता है। तो यहां से मेरे को एक बात समझ में आती है कि लंबाई के अनुदिश काटने पर ध्रुव प्रबलता परिवर्तित हो रही है, प्रभावी लंबाई सेम रह रही है, लेकिन आप किसी भी तरीके से यदि चुंबक के तीन टुकड़े लंबवत काट के कर लो या फिर तीन टुकड़े क्षैतिज काट के कर लो, इसका जो चुंबकीय आघूर्ण कैपिटल एम है वो तो तीन दोनों ही परिस्थितियों में बराबर बराबर बदलेगा, क्योंकि लंबाई के लंबवत काटोगे तो प्रभावी लंबाई बदल जाएगी, लंबाई के अनुदिश काटोगे तो ध्रुव प्रबलताएं बदल जाएंगी। तो इस तरीके से चुंबकीय आघूर्ण का जो टॉपिक है वो अपना यहाँ पे क्लियर हो जाना चाहिए। ठीक है, अब इस चुंबकीय आघूर्ण के और अच्छे फंडामेंटल न्यूमेरिकल अपन यहाँ पे क्लियर करते हैं। देखिए प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। मान लीजिए कि यही मेरे पास मैग्नेट है, ये मेरा मुख्य मैग्नेट है और इस मैग्नेट को मैं कुछ इस तरीके से काट रहा हूँ। ये मेरे पास पहला पॉइंट था, ये मेरे पास बी पॉइंट है और अब मैं इसका सी पॉइंट और देखता हूँ। मैग्नेट मेरे पास वही है, इसी मैग्नेट को मैं अलग-अलग तरीके से एडजस्ट करता हूँ। तो दूसरा जो तरीका है वो कुछ इस तरीके का है कि इस मैग्नेट को मैं अर्धवृत्ताकार मोड़ दूं। ये लीजिए, आधे वृत्त के रूप में मोड़ दिया कुछ इस तरीके से। तो इसकी जो लंबाई है वो कितनी है इस मैग्नेट की, ये जो लंबाई है जो आधे वृत्त की परिधि है वो तो एल के बराबर ही रहेगी, और ये जो वृत्त आपने बनाया है इसकी जो त्रिज्या आपने ले रखी है वो मान लीजिए आर ले रखी है। ये इसका उत्तरी ध्रुव है, ये इसका दक्षिणी ध्रुव है, ध्रुव प्रबलताएं समान है। तो इस केस में आपके पास जो एम डैश बनेगा वो क्या बनेगा? सर एम डैश में ध्रुव प्रबलताएं तो एम है, लेकिन लंबाई का मतलब क्या है, दोनों ध्रुवों के बीच की सीधी दूरी से मतलब रखते हैं अपन। तो यहां पे जो सीधी दूरी है वो अपनी टू आर हो जाएगी, इसके व्यास के बराबर हो जाएगी। तो यहां पे मैं लिखूंगा टू आर।
अब टू आर नहीं लिख पाएंगे अपन, कारण क्या है, आर थोड़ी दे रखा है, आर है उसको एल के फॉर्मेट में चेंज करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे रेफरेंस डालता हूँ, क्या लिखूंगा कि सर आधे वृत्त की परिधि जो होती है वो पाई आर होती है, और पाई आर की जो वैल्यू है वो अपने पास लंबाई एल के बराबर है। बात समझ में आ रही है? यदि पूरे वृत्त के रूप में मोड़ देंगे तो इसको अपन टू पाई आर लिखेंगे, अगले टॉपिक में क्लियर करेंगे। और अब यहां से मुझे आर की वैल्यू निकालनी है तो ये आर की वैल्यू हो जाएगी एल अपॉन पाई, ठीक है। ये एल अपॉन पाई की वैल्यू है वो आप यहाँ रख दीजिए। तो इस तरीके से आपके पास जब ये क्वेश्चन आएगा तो इसके जो ऑप्शन मिलेंगे उसमें आपको ऑप्शन कुछ इस तरीके से मिलेंगे। टू है, इस वाले टू को मैं यहाँ ले लेता हूँ और ये जो आर है इस आर की जगह एल अपॉन पाई ले लेता हूँ। तो ये इसका जो प्रभावी चुंबकीय आघूर्ण बन जाएगा वो कुछ इस तरीके से परिवर्तित हो जाएगा। क्लियर है? चलिए और स्थितियां पढ़ते हैं अपन इसकी। चुंबकीय आघूर्ण की बात कर रहे हैं अपन, किसके चुंबकीय आघूर्ण की? छड़ चुंबक के चुंबकीय आघूर्ण की चर्चा चल रही है। डी टॉपिक पे आ जाओ। मान लीजिए कि आपने इस एल लंबाई की मैग्नेट को वृत्त के फॉर्म में बदल दिया इस तरीके से, और ये इसके दोनों ध्रुवों को यहां से मिला दिया, ठीक है। इस परिस्थिति में इसका एम डैश क्या होगा? सर इस परिस्थिति में इसका जो एम डैश है वो जीरो हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि चुंबक के दोनों ध्रुव जो हैं उनके बीच की जो ये जो दूरी है वो इस पूरी लंबाई की तुलना में बहुत नगण्य है, और बहुत नगण्य है, इसलिए एम डैश का मान जीरो हो जाएगा। यानी कि यदि वृत्ताकार चुंबक आपके पास है तो उसके ध्रुवों के बीच की दूरी है, हालांकि क्या होना चाहिए, आपके दिमाग में यहाँ पे क्वेश्चन आएगा कि सर ध्रुव जो होते हैं वो तो किनारों के अंदर होते हैं, और यहाँ पे अगर आप इसको वृत्ताकार मोड़ोगे तो ध्रुवों के बीच में कुछ ना कुछ डिस्टेंस तो होगी। हाँ डेफिनेटली डिस्टेंस होगी, लेकिन उस पूरी लंबाई की तुलना में इसकी जो वैल्यू है वो बहुत कम होती है। इसलिए इस परिस्थिति के अंदर प्रभावी चुंबकीय आघूर्ण है वो डायरेक्ट आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। कंप्लीट है। चलिए इसके बाद में मैं एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात कर लेता हूं यहां पर। कैसे कि मान लीजिए मेरे पास ये एक कोई मैग्नेट है, ये इस तरीके से रखी हुई है, इसकी ध्रुव प्रबलताएं एम एम है, ये इसका उत्तरी ध्रुव है, ये इसका दक्षिणी ध्रुव है और इसकी प्रभावी लंबाई एल है। और मान लीजिए एक मेरे पास यहाँ पे और मैग्नेट रखी हुई है और वो जो मैग्नेट है वो कुछ इस तरीके से रखी हुई है कि इसका जो दक्षिणी ध्रुव है इधर है, उत्तरी ध्रुव इस तरफ है और ध्रुव प्रबलताएं आपको एम एम लिखी हुई है। ये जो कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे बनावट दे रखी है इसका परिणामी चुंबकीय आघूर्ण क्या हो जाएगा?
तो सर अभी आपने बताया कि चुंबकीय आघूर्ण की जो दिशा होती है वो दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की तरफ होती है, तो यहाँ से चल करके इसका जो चुंबकीय आघूर्ण की दिशा हो जाएगी वो ये हो जाएगी, और इसका चुंबकीय आघूर्ण कितना हो जाएगा, ध्रुव प्रबलता इंटू प्रभावी लंबाई, ठीक है। और इस मैग्नेट की बात करें तो इसके दक्षिण ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की तरफ यानी नीचे की तरफ, ऊपर से नीचे की तरफ, तो इसका जो चुंबकीय आघूर्ण होगा वो अपने पास कुछ इस तरीके से आ जाएगा, और इसकी जो वैल्यू है वो इसकी ध्रुव प्रबलता m और इसकी प्रभावी लंबाई है वो L हो जाती है। यानी ये मैंने दो मैग्नेट ले रखे हैं अलग अलग, इस पहले वाली मैग्नेट को काट करके नहीं ले रखा है, क्योंकि आपको स्पष्ट दिख रहा है ध्रुव प्रबलताएं हैं, प्रभावी लंबाई है, वो इन दोनों में सेम दे रखा है। तो ये दो एक जैसे दो मैग्नेट हैं, एक मैग्नेट को काट करके नहीं रखा गया है। हाँ, प्रश्न काट करके भी कह सकता है कि आपके पास कोई एक एम ध्रुव प्रबलता की एल लंबाई की मैग्नेट है, उसको बीच में से आपको काटना है, काट करके उसके दो टुकड़े बन जाएंगे, दोनों टुकड़ों को आप इस तरीके से लंबवत रखेंगे तो उसकी ध्रुव प्रबलता क्या हो जाएगी। तो आप जानते हैं कि एक टुकड़े की ध्रुव प्रबलता है जो द्विध्रुव आघूर्ण है वो एम एल अपॉन टू हो जाएगा, दूसरे का एम एल अपॉन टू, और ये दोनों सदिश राशियां हैं, और सदिश राशियों का सदिश संयोजन आप किस तरीके से करते हो, वही सदिश संयोजन का फॉर्मूला। क्या फॉर्मूला लगाओगे आप यहाँ पर बताइए। तो इसको यदि मैं एम वन कह दूं, इसको मैं एम टू कह दूं, हाँ दोनों की ध्रुव प्रबलताएं अलग-अलग हो सकती हैं, दोनों की प्रभावी लंबाइयां अलग-अलग हो सकती हैं, ये दोनों समान चुंबक हो सकते हैं, अलग-अलग चुंबक हो सकते हैं। तो यदि अलग-अलग हैं तो दोनों का चुंबकीय आघूर्ण अलग-अलग हो जाएगा। अपने को तो इस पूरे कॉन्फ़िगरेशन का परिणामी वैल्यू निकालना है। तो परिणामी वैल्यू का फॉर्मूला क्या होता है, एम वन का स्क्वायर प्लस एम टू का square plus two M one M two cos theta, और इसका क्या लगा दें ऊपर अंडर रूट लगा दीजिए। तो ये आपके पास इसका फॉर्मूला होता है जो अपन बेसिक फंडामेंटल है, कक्षा दस से आज तक पढ़ते हुए आ रहे हैं। तो इस परिस्थिति में क्या हो जाएगा, ये दोनों लंबवत हैं तो थीटा है वो 90, कॉस 90 का मान 0, तो ये पूरा फंक्शन 0 हो जाएगा। और m1 और m2 है वो तो बराबर है, तो m1 और m2 है, इन दोनों को बराबर लेने के लिए इसको मैं अलग दिखाने के लिए m डैश कह देता हूँ, और यहाँ पे मेरे पास जो वैल्यू आ जाएगी m डैश बराबर आप लोग सोल्व कर पाएंगे अंडर रूट टू एम हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से अपन इनका चुंबकीय आघूर्ण है वो निकाल सकते हैं। इस प्रश्न में आप इसको किसी भी तरीके से चुंबक को काट करके रखें, अलग-अलग परिस्थितियां हैं, अलग-अलग तरीके के क्वेश्चन हैं, वो आप लोगों को यहाँ पे सॉल्व करने चाहिए। लेकिन छड़ चुंबक का जो चुंबकीय आघूर्ण है वो टॉपिक आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अब मैंने जैसे आप लोगों को कहा था कि चुंबकीय आघूर्ण है वो दो तरीके की चुंबक का निकालने का आता है, एक छड़ चुंबक का और एक धारावाहिक कुंडली का। तो अब दूसरा जो टॉपिक अपन स्टार्ट करेंगे वो धारावाहिक कुंडली का चुंबकीय आघूर्ण निकालना स्टार्ट करेंगे, परंतु उससे पहले आप लोगों को इस तरीके के और बहुत सारे डायग्राम प्रश्न बना करके सॉल्व करने चाहिए। कंपटीशन एग्जाम में निश्चित रूप से यहाँ से क्वेश्चन है वो आते हैं। ठीक है, एक छोटा सा होमवर्क मैं आप लोगों को यहाँ पे डाल देता हूँ। हाँ, इसको क्वेश्चन नंबर आप एफ कह दीजिए, उसका परिणामी चुंबकीय आघूर्ण है वो आपको निकालना है। क्वेश्चन ये है कि वो जो अभी आपके पास एल लंबाई की और एम एम ध्रुव प्रबलताओं की मैग्नेट थी, उस मैग्नेट को आपको इस तरीके से एल शेप में मोड़ देना है। ठीक है, एल शेप में इसमें मोड़ देना है और मोड़ करके कैसे रखेंगे कि आधी जो प्रभावी लंबाई है वो इस तरफ हो जाए और आधी जो प्रभावी लंबाई है वो इस तरफ हो जाए। एक ध्रुव इसका यहाँ है और दूसरा ध्रुव इसका यहाँ है। अब इसका जो परिणामी चुंबकीय आघूर्ण एम डैश है वो एम के पदों में निकालना है। क्लियर है? आप इसको ये कह सकते हैं कि मैंने एक चुंबक को काट करके दो बराबर बराबर टुकड़ों में रखा है, तो इसका आंसर है वो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। उसका जो सॉल्यूशन है वो भी मैं आप लोगों को कमेंट बॉक्स के अंदर हाईलाइट करके उसको अप्लाई कर दूंगा, बट पहले आप लोग इसकी प्रैक्टिस करके उसका आंसर हमें जरूर लिखेंगे। चलिए अगला टॉपिक अपन शुरू करते हैं, वृत्ताकार धारावाही कुंडली के कारण चुंबकीय आघूर्ण। धारावाही लूप का चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण। सबसे पहले तो आपको यह समझना होगा कि मान लीजिए ये आपके पास कोई एक वृत्ताकार लूप है और ये आपके पास कोई दूसरा वृत्ताकार लूप है। ठीक है, इसमें दो तरह से करंट है वो प्रवाहित हो सकता है। पहला एंटी क्लॉकवाइज कुछ इस तरीके से, और दूसरा क्लॉकवाइज घड़ी की दिशा में। ठीक है, यदि आप इसको सामने की तरफ से देखेंगे इस लूप को, तो आपको ये घड़ी के विपरीत दिशा में करंट बहता हुआ दिखाई देगा। लेकिन अगर आप इसी लूप को इसके पीछे खड़े होकर के देखेंगे तो आपको ये घड़ी की दिशा में धारा प्रवाह दिखाएगा। ठीक इसी तरीके से इसमें अगर आप यहाँ पे इस पेन की पोजीशन में हैं जो इसके सामने है, यहाँ से आपको घड़ी की दिशा में करंट दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर आप इसके लूप के ठीक नीचे पीछे की तरफ खड़े होकर के देखेंगे तो आपको इसी लूप में घड़ी के विपरीत दिशा में धारा प्रवाह दिखाई देगा। तो सामने से देखने पर आपको कैसा करंट फ्लो दिखाई दे रहा है, देखिए यहाँ पे मैं एक छोटा सा सेगमेंट बताना का प्रयास कर रहा हूं कि ये जो करंट की डायरेक्शन है वो यहाँ है और ये जो करंट की डायरेक्शन है वो इस तरफ है। और अगर मैं इन दोनों को यहाँ से मिला दूं तो मेरे पास एन के जैसी आकृति बन रही है। तो यदि सामने से देखने पर यदि घड़ी में विपरीत दिशा में धारा प्रवाह हो रहा है, घड़ी के विपरीत दिशा में इस कुंडली में करंट फ्लो हो रहा है, तो सामने से देखने पर यह आपको उत्तरी ध्रुव की भांति नजर आएगा और ये इस चुंबक का उत्तरी ध्रुव होगा। और अभी अपने चर्चा करी कि यदि आप इसको इसके पीछे से देखेंगे तो आपको ये वाली पोजीशन नजर आएगी, और इस वाली पोजीशन में यदि मैं करंट की डायरेक्शन को शो करने का प्रयास करूं, ये याद रखने का तरीका बनाया गया है यहाँ पर, तो कुछ इस तरीके से आपको करंट नजर आ रहा है। तो ये आपके सामने घड़ी का दिशा में करंट फ्लो हो रहा है और ये चुंबक का दक्षिणी ध्रुव होगा। ठीक है, तो अब यदि मैं इसके ऊपर बात करूं तो मैं सामने से देख रहा हूं तो ये मेरे को उत्तरी ध्रुव होगा और इसके नीचे वाला जो है वो इसका दक्षिणी ध्रुव होगा। और यदि घड़ी के विपरीत दिशा में कर, आ, घड़ी की दिशा में करंट फ्लो हो रहा है कुछ इस तरीके से, तो सामने से देखने पर ये दक्षिणी ध्रुव होगा और इसके पीछे वाला है वो उत्तरी ध्रुव हो जाएगा। तो इस तरीके से ये जो एक कुंडली है वो चुंबक की भांति व्यवहार करती है और उसका कौन सा सिरा उत्तरी ध्रुव होगा और कौन सा सिरा दक्षिणी ध्रुव होगा, ये बात अपन कंप्लीट कर चुके हैं। और जब इसका एक उत्तरी ध्रुव और दूसरा दक्षिणी ध्रुव है, अब इसमें करंट की वजह से हो रहा है, इसकी ध्रुव प्रबलताएं तो अपन कैलकुलेट कर नहीं सकते, इसके अंदर आप इसकी चुंबक की प्रभावी लंबाई भी नहीं निकाल सकते, तो फिर चुंबकीय आघूर्ण कैसे निकालेंगे? यहां पे समस्या ये आ जाती है। तो इसके लिए चुंबकीय आघूर्ण निकालने का कोई दूसरा फॉर्मूला दिया गया, कैसे? तो इसके लिए अपने को क्या करना है, हालांकि मैं डायरेक्ट इसके चुंबकीय आघूर्ण की जो परिभाषा है, फॉर्मूला है, वो आप लोगों के सामने बता सकता हूं, लेकिन अपन इसको थोड़ा दूसरे तरीके से समझेंगे। कैसे? अपन ने पहले पढ़ा है कि समान चुंबकीय क्षेत्र में, पिछले चैप्टर नंबर सात में अपन पढ़ के आए हैं कि समान चुंबकीय क्षेत्र में यदि कोई धारावाही कुंडली रखी जाए, चुंबकीय क्षेत्र में कोई धारावाही कुंडली रखी जाए तो उसके ऊपर एक बल आघूर्ण लगता है। कितनी उसकी वैल्यू होती है, छोटा सा पैराग्राफ मैं यहाँ पे पहले लिखता हूं। तो यहाँ पे अपन ने लिखा है कि समान चुंबकीय क्षेत्र बी सदिश में कोई क्षेत्रफल ए वाली धारावाही कुंडली जिसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है, एक ऐसी कुंडली है जिसका एरिया ए है, आई धारा उसमें प्रवाहित हो रही है और चुंबकीय क्षेत्र बी सदिश में रखा गया है कोई कोण अल्फा बना करके। तो उस परिस्थिति में अपन चैप्टर नंबर सात में पढ़ के आए हैं कि उसके ऊपर एक बल आघूर्ण लगता है, टौ बराबर N I A B sine alpha, इतना बल आघूर्ण उसके ऊपर लगता है। अब चैप्टर नंबर एक में आपने विद्युत द्विध्रुव और विद्युत द्विध्रुव के ऊपर लगने वाला बल आघूर्ण पढ़ा है, तो उस विद्युत द्विध्रुव के ऊपर लगने वाले बल आघूर्ण का फॉर्मूला टो बराबर पी ई साइन थीटा होता था, पढ़ के आए हैं।
उसमें ई विद्युत क्षेत्र, तो यहाँ पे बी चुंबकीय क्षेत्र, उसमें उसके साथ बनने वाला कोण थीटा, तो साइन थीटा, यहाँ पे साइन अल्फा। और विद्युत बल आघूर्ण में टो के साथ में एक और मल्टीप्लिकेशन में वैल्यू आ रही है पी, जिसे अपन विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते थे। तो उसी तरीके से इस बी के साथ में जो भी मल्टीप्लिकेशन में वैल्यू आएगी उसे अपन चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण कहेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिखा है कि विद्युत द्विध्रुव से तुलना करने पर, तो विद्युत बल आघूर्ण का फॉर्मूला टो बराबर पी ई साइन अल्फा, दोनों की तुलना करेंगे तो वो जो विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण है उसकी तरह ही यहाँ पे चुंबकीय आघूर्ण होगा और उस चुंबकीय आघूर्ण की वैल्यू है उसको चुंबकीय आघूर्ण को अपन एम से रिप्रेजेंट करेंगे और वो वैल्यू हो जाएगी एन आई ए। अब आप बहुत आसानी से लिख सकते हैं क्या कि धारावाही लूप का जो चुंबकीय आघूर्ण होगा वो चुंबकीय आघूर्ण कुंडली के फेरों की संख्या के समानुपाती, कुंडली के क्षेत्रफल के समानुपाती और कुंडली में बहने वाली विद्युत धारा के समानुपाती होता है। इन तीनों के गुणनफल के बराबर होता है। तो आप चाहें तो इनको एक एक करके अब इसकी परिभाषा लिख सकते हैं कि धारावाही लूप का चुंबकीय आघूर्ण है वो किसके बराबर होता है। तो इसके लिए पहले मैं आप लोगों को एक लाइन यहाँ पे लिख देता हूँ और क्लियर हो जाएगा। तो इसकी परिभाषा अपन कुछ इस तरीके से लिखेंगे कि धारावाही कुंडली का जो चुंबकीय आघूर्ण है वो कुंडली में प्रवाहित धारा आई के, कुंडली के क्षेत्रफल ए के एवं कुंडली के फेरों की संख्या एन के समानुपाती होता है। तो यदि मैं तीनों के एक साथ समानुपाती यहाँ पे लिखूं कि एम समानुपाती एन आई ए, आप जानते हैं कि समानुपाती का जब चिन्ह हटेगा तो यहाँ पे कांस्टेंट लग जाएगा। यहाँ पे मैंने इस कांस्टेंट को के लिखा है, जहाँ के है वो समानुपाती नियतांक है और के की वैल्यू है वो वन होती है इस केस के अंदर, पर्टिकुलर इस केस के अंदर। तो के की वैल्यू जब मैं यहाँ पे वन लिखूंगा तो मेरे पास m बराबर एन आई ए आ जाएगा। अब आप कहेंगे कि सर जो चुंबकीय आघूर्ण है वो तो सदिश राशि है, तो यदि चुंबकीय आघूर्ण सदिश राशि है तो यहाँ पर इसकी जो दिशा है वो किस कौन सी दिशा में आएगा। तो इसके लिए अपने को क्या करना है कि मैंने यहाँ पे एक एन कैप लगाया है। ये एन कैप एक डायरेक्शन है, कौन सी दिशा है? यदि कुंडली में बहने वाले करंट की डायरेक्शन में आप इस दाहिने हाथ की मुड़ी हुई अंगुलियों को रखेंगे करंट की डायरेक्शन में, तो दाहिने हाथ के नियम के अनुसार जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताता है, जो अंगूठे की डायरेक्शन है वो चुंबकीय आघूर्ण की दिशा में हो जाएगा। तो ये जो एन कैप है वो इस क्षेत्रफल की दिशा में हो जाएगा। ये यदि आपके पास कोई कुंडली है तो इसका जो क्षेत्रफल है वो लंबवत बाहर की तरफ या अंदर की तरफ होगा। तो अंदर की तरफ नहीं लेना है, अपने को दाहिने हाथ का नियम लगाना है। जिस तरफ करंट की डायरेक्शन जा रही है उसके परपेंडिकुलर अंगूठे की दिशा में हो जाएगा। क्लियर है? तो ये अपने पास वृत्ताकार धारावाही कुंडली का चुंबकीय आघूर्ण आ जाता है। तो यदि आपको किसी क्वेश्चन में चुंबकीय आघूर्ण निकालना है तो पहले आप ये कंफर्म कर लें कि आपके पास चुंबकीय आघूर्ण का फॉर्मूला जो ध्रुव प्रबलता इंटू लंबाई वो लगाना है या m बराबर एन आई ए लगाना है। प्रश्न को जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि छड़ चुंबक यहाँ पे ले रखी है या फिर धारावाहिक कुंडली की जो चुंबक है वो ले रखी है। तो इन दोनों के हिसाब से अपन इस टॉपिक को कंप्लीट कर लेते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। अगले वीडियो के लिए बने रहिए हमारे साथ। नेक्स्ट टॉपिक है वो बहुत महत्वपूर्ण और बोर्ड परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण रहेगा इस वर्ष के लिए। धन्यवाद, थैंक यू।